Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो फ्रेंड्स, यूपी पीसीएस के लिए अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो ये सबसे मुफीद समय है। पहली बार के एस्पिरेंट हो या फिर बार बार आपने प्रयास किया हो और असफल रहे हो, तो दोनों ही कंडीशन में आपको अब आगे बढ़ने का बिल्कुल सही अवसर सामने आया है। अब आपकी हालत और जो पिछले दस साल के अनुभवी हैं उनकी हालत बिल्कुल एक जैसी है। और सबसे अच्छी बात यह कि कल जब मैंने आप लोगों से कहा था कि जो बदलाव हुए हैं उससे सबसे बड़ा फ़ायदा तो उनको मिलेगा जो मानविकी के, यानी कि जो लोग आर्ट साइड के स्टूडेंट रहे और साथ ही साथ जो लोग यूपी के एस्पिरेंट हैं उनको तो फ़ायदा मिलना तय है। क्यों? क्योंकि यूपी के जो एस्पिरेंट हैं उनका यूपी कहीं ना कहीं तैयार है। भाई यूपी में रहते हो, न्यूज़पेपर पढ़ते हो, तो बहुत सारी चीज़ें आप यूपी के बारे में जानते हो जो कि अदर स्टेट वाले नहीं जानते होंगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात कि मुख्य परीक्षा के लिए जो पूरे भारत में कोचिंग चलती थी और ये जो विषय होते थे, ये विषय कहीं ना कहीं एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे। जैसे कि अगर कोई बीटेक का बच्चा होता था, वो मैथ लेके बैठ जाता था और सारे प्रश्नों को सही करके चला आता था, तो क्या क्या होता था, इससे उसके जो मतलब अंक होते थे, जो मार्क्स होते थे, वो इतने हाई हो जाते थे कि मतलब बाकी बच्चे उनको पार्टिस मतलब उनको, उनको चेंज ही नहीं कर सकते थे। उनका पार्टिसिपेशन ही एक तरीके से मतलब बहुत ही पुअर हो जाता था कि यार इतने मतलब एक कंपैरिजन करो तो मैथ में सौ नंबर का अगर क्वेश्चन पेपर है और सारे प्रश्न सही हैं तो उसमें सौ नंबर तक मिल सकता है। लेकिन क्या हिस्ट्री में ऐसा है? बिल्कुल नहीं, ऐसा ऐसा नहीं हो सकता है। और उस पर स्केलिंग का विवाद तो 2018 से ही स्केलिंग को हटाने की बात कही जा रही थी, मतलब स्केलिंग को सही तरीके से लागू करने की बात कही जा रही थी। तो यहाँ पर स्केलिंग को हटाने का इससे अच्छा तरीका नहीं हो सकता था कि विषय को ही हटाओ, सारे बवाल एक साथ खत्म। और कल मैंने आप लोगों से कहा भी था कि अगर इस प्रकार के चेंजेस होते हैं, ऑप्शन हटता है तो यूपी को फ़ायदा होगा। और शायद ये न्यूज़ जो है वो वायरल हो गई थी और आज के सारे अखबारों में बात आई है कि पीसीएस में लौटेगा यूपी का दबदबा। बिल्कुल लौटेगा, निश्चित रूप से लौटेगा। और मैं अपने अनुभव से आप लोगों को बताता हूँ कि दो महीने पर्याप्त होते हैं। अगर आप लोग टू दी पॉइंट फोकस करें और बिल्कुल सही डायरेक्शन चलें तो आराम से आपका प्री क्वालिफाई हो जाएगा और मेंस भी क्वालिफाई कर सकते हैं। प्री और मेंस के बाद बचता है आपका इंटरव्यू। तो इंटरव्यू में भी अगर एक सही रणनीति रहे तो 2023 आपके लिए एक गोल्डन ईयर हो सकता है, आपके करियर में बिल्कुल यू टर्न ला सकता है। मतलब कहते हैं ना कि आ, वो तराशने वाली बात होती है, नहीं तो तराशने से पहले तो आपका जो हीरा होता है वो भी एक कोयला ही होता है ना। तो कोयले को हीरे बनने का वक्त आ गया है, अगर आप लोग पूरे मनोयोग से लग जाएं तो। बशर्ते कि आपको तैयारी तो करनी पड़ेगी। किताबों के बारे में कई सारे लोगों ने कहा था कि किताबों के बारे में बताइए। देखो फ्रेंड्स, प्री और मेंस के लिए बहुत सारी किताबों पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप यूट्यूब से सर्च करेंगे कि UPPSC pre books तो आपको बीस पच्चीस किताबें लोग बता देंगे, बोल देंगे भैया ये ये पढ़ो, नहीं पढ़ोगे तो नहीं होगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता है। प्री को मैंने अब क्या बताऊँ, मैं कई बार निकाला, मेंस भी मैंने कई बार दिया और नहीं हुआ इंटरव्यू में, कोई बात नहीं, लेकिन उसका फ़ायदा मिला मुझे, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर आप प्री के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये टाइम है फोकस करने के लिए कि आप PYQ, previous year questions plus आपके जो अधिक से अधिक ऑप्शनल के जो, मतलब ऑप्शनल का मतलब सब्जेक्ट नहीं, ऑप्शनल मतलब एमसीक्यू जो होते हैं उनका अधिक से अधिक आप लोग प्रैक्टिस करें। और जो टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा हो उस टॉपिक पर इंटरनेट पर, यूट्यूब पर वीडियो देखें, लेक्चर देखें, नोट्स पढ़ें और उसको एक कॉपी में लिखते जाएं ताकि लास्ट टाइम में आप उसका रिवीजन कर सकें। तो इस प्रकार से अपना नोट्स बनाइए और सेल्फ स्टडी में लगिए, मेहनत करने से मत चूकिए। ये मत देखिए घड़ी में कि दो घंटे पढ़ लिए यार बहुत हो गया उठ गए, नहीं, जो आपका टारगेट है उसको चेंज करिए। मतलब क्या आपने सोचा है, कितना आपने पढ़ा है, और समय को बर्बाद मत करिए, खाली मत बैठिए, बेवजह की बहस में मत उलझिए, अपनी ऊर्जा को व्यर्थ मत जाने दीजिए। सारी ऊर्जा को बिल्कुल जो एक अवतल लेंस होता है ना, सूर्य की रोशनी को जैसे फोकस कर लेता है वैसे फोकस करिए, आपको सफलता मिलेगी, जरूर मिलेगी। और इस समय, ये समय ऐसा है कि कोई आपको कुछ भी कहे, गाली भी दे देना तो अवॉइड करो, भैया जाने दो, तुम्हारा हिसाब किताब मैं बाद में कर लूँगा, अभी तो मैं चक्रव्यूह में हूँ और इसको तोड़ना मेरे लिए ज़रूरी है। इस प्रकार की भावनाएं लेकर लग जाएंगे तो आराम से क्रैक हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं होती है। और यहाँ पर देखो लगभग दो से तीन हज़ार बच्चे तो तुक्का मार के सफल हो जाते हैं। मेंस में वो किसी काम के नहीं रहते हैं, वो अलग बात है, लेकिन तुक्का मारने के लिए भी आपको अच्छी पढ़ाई करनी पड़ेगी। ज़्यादा जानते हो क्या होता है, अगर आप छः घंटे पढ़ते हैं तो आसानी से आप सत्तर प्रश्नों को हल कर पाओगे, लेकिन फिर सत्तर से नब्बे पर पहुंचने के लिए आपको छः घंटे को आठ घंटे में बदलना होगा। तो इस प्रकार से आप अपनी तैयारी करें। यूपी वालों को निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। यूपी के लिए दो पेपर आए हैं, तो यूपी के लिए अब जो भी आर्टिकल वगैरह आए तो उसको थोड़ा ध्यान से देखना, और जैसे बजट वगैरह आ रहा है तो उसको ठीक से पढ़ लो। बजट के बारे में आज वीडियो में अपलोड करूंगा तो उसको भी देखना। और करंट अफेयर पढ़ना शुरू कर दो। देखो जो लोग नए एस्पिरेंट हैं उनको नवंबर से, और जो लोग पुराने एस्पिरेंट हैं वो लोग भी एक दो महीने बाद छोड़कर अपना करंट जो है तैयार करें, क्योंकि करंट जो होता है ना वो एक दूसरे से जुड़ा हुआ रहता है, रिलेटेड होता है, घटनाएं एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं तो करंट भी जुड़ा रहता है। तो करंट को पढ़िए और रेगुलर पढ़िए, ठीक है। और न्यूज़पेपर अगर नहीं पढ़ पाते तो कोई बात नहीं, कुछ भी फॉलो करिए, कोई वेबसाइट फॉलो करिए या कोई यूट्यूब चैनल फॉलो करिए, वो सारी चीज़ें। और करंट के लिए कुछ क्लासेस मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा बहुत जल्दी, तो वो सारी चीज़ें आप लोग देखते रहेंगे तो प्री में आसानी से अच्छे स्कोर आप लोग कर पाएंगे। बातें लंबी हो रही हैं, इसके बारे में चर्चा एक अलग वीडियो के माध्यम से करेंगे। फिलहाल पीसीएस मेंस में बदलाव से आसान होगी यूपी के अभ्यर्थियों की राह, लगभग हर न्यूज़पेपर में है और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ही मिलना है अगर आप यूपी से हैं। और अगर आप मानविकी विषय से हैं, आर्ट साइड से हैं, तो इसका भी फ़ायदा आपको मिलेगा, क्योंकि अब तो भैया विषय वाली लड़ाई ख़त्म हो गई है और जो लोग विषय पढ़ भी रहे हैं तो वो लोग प्री में कर जाएंगे उससे उससे संबंधित, और मेंस में भी उसका फ़ायदा उनको मिलेगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि अब मैथ के आधार पर वो सौ में सौ पाएंगे और आप इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र और हिंदी लेकर मतलब बहुत पीछे रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। सारी चीज़ें आपकी मेहनत पर हैं। एक सही रणनीति बनाइए, हौसला रखिए, साठ दिन बहुत होते हैं। और इसी के साथ आगे बढ़ेंगे तो आ, चलो अगली खबर को कवर करते हैं। मुख्य परीक्षा में विकल्प डी को चुनने वाले को एक अंक देने का आदेश, लेखपाल भर्ती मामला। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि भर्ती आयोग ने विकल्प में एक शब्द कम लिखे। देखो यहाँ पर नीतीश कुमार सिंह यादव की ओर से एक याचिका डाली गई थी, उसमें लेखपाल भर्ती परीक्षा जो कि शायद इकतीस जुलाई को हुई थी जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, उसमें पांच प्रश्नों को चैलेंज किया गया था। एफ सीरीज में पांच प्रश्नों को चैलेंज किया गया था। धीरे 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 चार प्रश्न तो बाहर हो गए, चार प्रश्नों पर कोई बहस नहीं हुई, लेकिन जो पांचवा प्रश्न था, प्रश्न संख्या अठासी सीरीज एफ का, जिसमें था कि तस्करी की रोकथाम और बचाव, तस्करों और वाणिज्यिक यौन शोषण के पीड़ितों के पुनर्वास और पुनः एकीकरण से जुड़ा एक सवाल था। तो उत्तर कुंजी में पहले विकल्प को सही बताया गया, जबकि याचियों ने विकल्प डी को सही बताया। और अब यही बात हाईकोर्ट ने भी कही है कि मुख्य परीक्षा में विकल्प डी को चुनने वालों को एक अंक और दिए जाएं और इसके बाद लेखपाल का जो रिजल्ट है वो तैयार किया जाना चाहिए। फिलहाल अभी लेखपाल रिजल्ट में कई सारे पेंच हैं, ठीक है, वो तो आपको पता ही है। कई सारे स्कूल जो हैं वो एसटीएफ की लिस्ट में हैं, तो उन पर भी जांच चल रही होगी। क्या चल रहा है न्यूज़पेपर में तो आता नहीं है, और क्योंकि ये गोपनीय चीज़ें होती हैं तो खुल के इस पर कोई भी न्यूज़ निकल के सामने नहीं आती है। लेकिन क्या होना है आ, कोई भी आदमी आपको सही से बिल्कुल नहीं बता सकता, जिसके पास गोपनीय सूत्र हैं वही बता सकता है, और इतने गोपनीय। तो एनीवे बस यही सारी चीज़ें हैं, और लेखपाल के लिए आपको अभी और भी इंतज़ार करना पड़ सकता है। यहाँ पर शिक्षा भर्ती से जुड़ी हुई एक नोटिस है, NVS से संबंधित है, और जैसा कि आप लोग जानते हैं कुल एक हज़ार छः सौ सोलह पद थे NVS में, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आया था उससे जुड़ी खबर है, और वो भी खबर पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर से जुड़ी हुई है कि जो बच्चे सीबीटी परीक्षा में शामिल हुए थे अब उनके लिए इंटरव्यू की डेट आ चुकी है। इंटरव्यू का वेन्यू यानी कि स्थान और डेट डिक्लेयर किया गया है। तो इसके बारे में एक नोटिस आपको ऑफिशियल वेबसाइट नवोदय विद्यालय पर देखने को मिल जाएगी, जाकर चेक कर लीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के बाद एक और भर्ती आई हुई थी और ये भी पीजीटी से सही संबंधित है, तो उस पर भी आपको जो है जो पीजीटी के बच्चे हैं जो सिलेक्ट हुए हैं, तो एक स्पेशल रिक्रूटमेंट था ना, स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव और एक डायरेक्ट, तो दोनों के लिए पीजीटी के लिए इंटरव्यू की डेट्स आ चुकी हैं, वेन्यू भी डिक्लेयर किया जा, जा किया जा चुका है और सारी चीज़ें ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट की जा चुकी हैं, जाकर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़ अपडेट। अगर सेशन आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर आप लोग जरूर किया करें। और देखो करंट के लिए आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगा जहाँ से करंट अफेयर को आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बिल्कुल टू दी पॉइंट, सरल भाषा में, आसानी से समझने योग्य, ज़्यादा लचड़ पचड़ नहीं। जैसा कि मैं देखता हूँ कि जो मैगजीन वगैरह आती हैं उसमें इतनी भसड़ होती है, <laughs> भसड़ का शब्द देखो मुंह से आता है, मतलब जितना इतना उथल पुथल मचा रहता है उसमें ना कि समझ में नहीं आता है। एनीवे वो सारी चीज़ें जो होती हैं ना, एकदम क्लीन वे में आपको मिलेंगी। अगर आप करंट पढ़ना चाहते हैं तो प्योर करंट आपको मिल जाएगा। अच्छा लगा करंट ये हमारा सेशन तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और करंट भी पढ़िए, वो भी आपको अच्छा लगेगा। Thank you so much.